Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हमारा ये लास्ट चैप्टर है, ठीक है, फोर्थ यूनिट हम कंप्लीट करेंगे, एक दो दिन में कंप्लीट हो जाएगी और इसके फिर क्वेश्चन आंसर भी आ जाएंगे। तो फिर आपका ये पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा और आप अच्छे से रिवीजन करके अपना क्विज़ कर सकते हो और आगे भी कभी ज़रूरत होगी या ऐसे क्विज़ आते हैं तो आप इनकी हेल्प से कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं। तो बेटा चैप्टर का नाम क्या है? YogaForConcentration, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पर हम अपने कंसंट्रेशन को कैसे फोकस कर सकते हैं, कैसे अपनी कंसंट्रेशन को बढ़ा सकते हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ब्रीफ में जान लेते हैं कि हम इसमें क्या पढ़ने वाले हैं। In earlier unit we have discuss more about yoga and physical health. तो हमने फिजिकल हेल्थ के बारे में और Yoga के या फिटनेस के बारे में जाना था। In this unit we will focus on the yoga as a mean to enhance the concentration in order to promote emotional and intellectual health. तो ये बेटा हमें अपने इमोशंस पर कंट्रोल करने में सहायता करेगा या इंटेलेक्ट, इंटेलेक्ट को बढ़ाने में या जो हमारी मानसिक स्थिति है या स्वास्थ्य है उसको बढ़ाने में या अच्छा करने में हेल्प करेगा। You know the concentration is an act और ability to give your continuous attention और thought to a single object और ए सिंगल एक्टिविटी। तो बेटा जैसे कि हम सब जानते हैं कि कंसंट्रेशन क्या होता है, एक तरीके का एक्ट होता है जिसमें हम क्या करते हैं, अपने लगातार अपने ध्यान को एक सब एक ऑब्जेक्ट पर, सिंगल ऑब्जेक्ट या किसी भी एक तरीके की एक्टिविटी पर फोकस करते हैं, ठीक है। It is the most fundamental requirement for achieving anything in life. और ये सबसे अच्छा या बेसिक रिक्वायरमेंट है या ज़रूरत है अपने किसी भी लाइफ में कुछ भी अचीव करने के लिए, हमें उस पर फोकस करना ज़रूरी होता है, ठीक है। It is required for the school lessons, homework और even for the leisure time activities. और बेटा ये स्कूल के बच्चों के लिए तो काफ़ी ज़रूर, काफ़ी मतलब कि हेल्पफुल होता है, ठीक है। उनका कोई भी काम हो, उनको अपना कोई होमवर्क वगैरह कंप्लीट करना हो या किसी एक्टिविटी में ध्यान लगाना हो तो ये उनकी बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। तो बेटा अब इसमें concentration can be improve by developing harmony between body and mind. और ये कंसंट्रेशन को हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, जो हमारे मतलब बॉडी और माइंड है उन दोनों के बीच में एक हार्मोनी क्रिएट करके, एक लैक क्रिएट करके कह सकते हो, कोऑर्डिनेशन क्रिएट करके हम इसको इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है। We know that the without a healthy body our mind can not work efficiently. तो आप देखते होंगे कभी भी आप थके हुए होते हो तो आपके हैंड्स, आप चाहते हो कुछ काम करें लेकिन आपका दिमाग उस टाइम पर वो काम नहीं कर रहा होता, या फिर आपसे कोई नींद में बातें करेगा या आपको मतलब कि आधी नींद में उठ गए तब भी आप देखोगे आपके साथ ऐसा होता है, ठीक है। Similarly, without a healthy mind, our body cannot work efficiently. Therefore, it is essential that we develop harmony. तो इसलिए ज़रूरी है हार्मोनी को डेवलप करना बॉडी और माइंड के बीच में, ठीक है। Here our emotions play a major role. और यहाँ पर हमारे जो इमोशंस होते हैं वो भी एक अच्छा या बड़ा रोल प्ले करते हैं। If we are able to regulate our emotions then it will be easier for us to discipline the mind and attain better concentration. और कई बार तुम देखते होंगे घर में कुछ फंक्शन चल रहे हो और तुम्हारे पेपर हो तो तुम्हारा मन नहीं लगता पढ़ाई में, ठीक है। तो ये इस चीज़ को भी फोकस कराने में आपकी ये Yoga हेल्प कर सकती है, या फिर जो आपके इमोशंस होते हैं वो भी आपकी हेल्प करते हैं अपने बॉडी और माइंड को कंसंट्रेट कराने में, अगर आप उन पर कंट्रोल कर लो तो, या उनको अच्छे से अपने तरीके से रेगुलेट करवा पाओ अपने इमोशंस को, ठीक है। In this context, yogic practices of yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara और ध्यान यानी कि meditation play an important role. These practices can be certainly help in enhancing our concentration. और ये सारी जो भी हमने योगिक प्रैक्टिसेस देखी है बेटा, ये हमारी हेल्प करेंगी इसको कंसंट्रेशन को एनहांस करने में, यानी कि अच्छा करने में, ठीक है। तो सबसे पहले जानते हैं बेटा यम, ठीक है। तो यम क्या होती है? यम आर द प्रिंसिपल्स। तो ये बेटा कुछ ऐसे सिद्धांत होते हैं, प्रिंसिपल होते हैं, which guide us how to conduct in society, और जो हमें मतलब कि हमारी मदद करते हैं, हमें गाइड करते हैं कि हमें सोसाइटी में किस तरीके से रहना है, ठीक है। देयर आर फाइव रेस्ट्रेंट, और बेटा इसके फाइव वो हैं मंत्र, ठीक है। कौन कौन से? अहिंसा, सत्य, असत्य, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह, ठीक है। यानी कि अहिंसा मतलब बेटा नॉन वायलेंस, हम किसी भी चीज़ में अहिंसा नहीं, मतलब कि हिंसा से नहीं करना चाहिए, अहिंसा से करना चाहिए, ठीक। सॉरी, मतलब अहिंसा से ना करके हिंसा से हमें किसी भी चीज़ को सोल्व करना चाहिए, कोई भी प्रॉब्लम हो। सत्य, ठीक है, और एक सत्य के मार्ग पर चलना चाहिए। असत्य यानी कि नॉन स्टीलिंग, ठीक है, तो यानी कि कोई चोरी चकारी इन सब चीज़ों से बचने के लिए। ब्रह्मचार्य सेलिबेसी, ठीक है, तो ब्रह्मचार्य का पालन करना, ये तो हर कोई नहीं कर सकता, लेकिन कुछ ही इसको भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। अपरिग्रह, ठीक है, नॉन पॉजेसिवनेस, मतलब कि हर चीज़ पर, पर अपना अधिकार नहीं जताना हमें, हमें हर चीज़ को कैसे मेंटेन बैलेंस करना है, इस चीज़ के बारे में हमें यम हेल्प करते हैं ये सिद्धांत, ठीक है। अब बात करते हैं बेटा नियम, ठीक है। तो नियम refer to the five observance, और जो नियम होते हैं बेटा ये फाइव ऑब्जर्वेंस होती हैं। दीज आर शौच यानी कि क्लीनलीनेस, स्वच्छता, ठीक है, संतोष यानी किसी भी चीज़ का सेटिस्फैक्शन, और तप, ठीक है, या तपस यानी कि ऑस्टेरिटी, ठीक है, तपस ये तप कह सकते हो आप एक तरीके से इसको, ठीक है। स्वाध्याय, स्वाध्याय मतलब बेटा नोइंग अबाउट सेल्फ, अपने बारे में जानना। ईश्वर परिधान, ठीक है, यानी कि surrender and devotion to the God, यानी कि भगवान के प्रति अपने आप को समर्पित कर देना, ठीक है, ये नियम के अंदर आते हैं और ये पांच तरीके के होते हैं, ठीक है। Through yam and niyam one develop love and kindness for every living creature. तो यम और नियम के द्वारा बेटा हम अपने अंदर एक काइंडनेस, एक दयालुता का, प्रेम का भाव उत्पन्न कर सकते हैं सभी के प्रति, जितने भी इस लिविंग प्राणी हैं यानी कि जीवित प्राणी हैं, क्रिएचर्स हैं, मतलब कि अर्थ पर, ठीक है। And feeling of satisfaction, peace of mind, balance and harmony with one self and the society, और सोसाइटी के साथ और अपने साथ एक बैलेंस और हार्मोनी को भी क्रिएट कर सकते हैं। और माइंड पीस ऑफ शांति, मतलब एक शांति का अनुभव और एक संतोष का फीलिंग हमारे अंदर इन दोनों को फॉलो करके आती है, ठीक है। Yama and niyam help in developing control on our mind resulting into better focus. और यम और नियम क्या करते हैं, हेल्प करते हैं हमारी कि अपने माइंड को कंट्रोल करें और अच्छे तरीके से उसको फोकस कर पाएँ एक पर्टिकुलर जगह पर, ठीक है। तो ये तो यम और नियम थे बेटा। आसन क्या होते हैं? Asana are the physical practice postures which are perform by the coordinating the movement of body and breath, ठीक है। तो आसन के अंदर हम क्या करते हैं, अपनी बॉडी को और अपने श्वास को कोऑर्डिनेट करके कुछ पोस्चर्स बनाते हैं, ठीक है। और this result into enhanced concentration, और ये हमारी हेल्प करेगा कंसंट्रेशन को एनहांस करने में, ठीक है। अब प्राणायाम क्या होते हैं बेटा? प्राणायाम मीन्स एक्सटेंशन और एक्सपेंशन ऑफ ब्रेथ, ठीक है।
प्राण, यानी कि ये क्या होता है, एक तरीके से एक्सटेंशन यानी कि फैलाव होता है, और एक्सपेंशन यानी कि बढ़ाव उसका, उस तरीके से एक्सटेंशन कह लो या एक्सपेंशन किसका, श्वास का या प्राणों का, इसमें मतलब वृद्धि करने का एक तरीके से ये साधन है, ठीक है। It regulate our breathing system, और ये हमारे जो ब्रीथिंग सिस्टम है, श्वसन तंत्र है, उसको रेगुलेट करने में हेल्प करता है। It increase the supply of oxygen to the brain, और ये हमारे ब्रेन तक ऑक्सीजन की उचित मात्रा में सप्लाई को भी सही करता है, ठीक है। With this our brain functions in a better way, और हमारा दिमाग किस तरीके से, अगर हमें ऑक्सीजन सही से मिल पाएगी हर बॉडी पार्ट को, तो वहाँ पर उनको क्या मिलेगा, ऊर्जा मिल पाएगी, क्योंकि वहाँ पर क्या हो सकता है, ब्रेकडाउन होएगा हमारे जो भी हम खाते हैं भोजन वगैरह, ठीक है, और उससे उनको फिर एनर्जी मिलेगी, एनर्जी मिलेगी तो वो अच्छे से काम कर पाएंगे, ठीक है। And reduce anxiety and anger, ठीक है, और इससे हमें क्या हेल्प मिलेगी, जो हमारे अंदर मतलब ये एक तरीके से बेचैनी का या फिर कुछ अजीब सी सिचुएशन आ जाती है या फिर एंगर क्रोध आता है, तो उन सब में भी हेल्प करता है, उन सबको कम करने में, ठीक है। Pranayama calm the mind and help in concentration of mind, और इस तरीके से ही जब हमें एंगर नहीं आएगा, एंग्जाइटी नहीं होगी और प्रॉपर ऑक्सीजन की सप्लाई होगी, तो क्या होगा बेटा, हमारा जो माइंड है वो एक शांत रहेगा, ठीक है, और उससे हम क्या कर पाएंगे, अपने माइंड को फोकस कर पाएंगे ईजिली, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है बेटा, pratyahara. Pratyahara is an important yogic practice as it help in enhancing our concentration, तो ये भी हमारी कंसंट्रेशन को एनहांस करने में हेल्प करती है। In pratyahara we control our senses of hearing, hearing, seeing, smelling, taste और टच, ठीक है। तो हम जैसे कि पहले भी पढ़ चुके हैं थोड़ा सा इसको, अब हम इसमें डिटेल में जानेंगे। तो प्रत्याहारा जो थी बेटा वो एक योगिक प्रैक्टिस है जो क्या करती है, हेल्प करती है हमारी कंसंट्रेशन को एनहांस करने में, और क्या करती है, कंट्रोल करती है हमारी जो भी फाइव सेंसेस होती हैं जिनके द्वारा हम क्या करते हैं, सुनते हैं, देखते हैं या सूंघते हैं या स्वाद लेते हैं या फिर स्पर्श करते हैं, ठीक है। तो you know that we have five senses organ, और उनके लिए और किसके द्वारा देख पाते हैं बेटा, आंखों के द्वारा देख पाते हैं, कानों के द्वारा सुन पाते हैं, और जीभ के द्वारा क्या कर पाते हैं, टेस्ट ले पाते हैं, और नोज़ के द्वारा सूंघ पाते हैं, और स्किन के द्वारा हम स्पर्श करके देख पाते हैं, ठीक है। तो we continuously receive stimulation from these senses organ, और हम लगातार इनसे कुछ ना कुछ स्टिमुलेशन मिलता रहता है हमें, मतलब कि कुछ ना कुछ हमें इन्फॉर्मेशन इनके थ्रू मिलती रहती है। अभी भी तुम देख रहे होंगे या पढ़ रहे होंगे इस समय पर, तो ये भी तुम्हें क्या मिल रहा है, स्टिमुलेशन मिल रहा है, ठीक है, किसके द्वारा, आइज़ के द्वारा, और कानों के द्वारा तुम सुन रहे हो तो कानों के द्वारा भी तुम्हें मिल रहा है, ठीक है। Some of these make us emotionally disturb, लेकिन हम कई बार कुछ इस तरीके का देख लेते हैं अपने आसपास तो हमारा जो माइंड होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है या हम इमोशनली डिस्टर्ब हो जाते हैं, ठीक है। As a result we can not concentrate on anything, और इसके द्वारा हम कंसंट्रेट नहीं कर पाते हमें जो करनी होती है अपनी डेली लाइफ की जो भी कार्य होते हैं, ठीक है। Therefore it is important that we should select right thing, तो इसलिए हमें ये जरूरी हो जाता है हमारे लिए कि हम कुछ अच्छी चीज़ों को सिलेक्ट करें जिन पर हमें ध्यान देना है या जिन्हीं से हमें स्टिमुलेशन लेना है, ठीक है। If we select right thing it will save our time and energy and also enhance our concentration, और ये क्या करेगा, हमारे टाइम को, एनर्जी को और कंसंट्रेशन को एनहांस करने में हेल्प करेगा, ठीक है। You can better understand this from an example, और आप इसको एग्जाम्पल से अच्छा समझ सकते हो कि suppose you are a you see a fight in school, at home, या you watch violence in a movie. तो मतलब कि आप ऐसा कुछ देखते हो, लड़ाई देखते हो किसी तरीके की, स्कूल में देखते हो या फिर अपने घर पे देखते हो या फिर किसी सिनेमा हॉल में या मूवी में देखते हो, ठीक है।
तो तब क्या होता है, after seeing that you may be disturb and keep on thinking about those scene only. तो जो बेटा आप देखते हो तो आपके दिमाग में बार बार वही सीन चलते रहते हैं कि ऐसा कैसे हुआ, क्यों हुआ, ऐसा हुआ सबके साथ, मतलब कुछ ना कुछ ऐसे चलता रहता है, ठीक है। As a result you can not focus on your study. तो इस, इसके कारण बेटा आप अपने जो भी काम करना होता है आपको अपने लाइफ में आगे, उस पर फोकस ही नहीं कर पाते हो। But if you are read a good story, attend an inspiration event, inspiring event और watch a good movie, it would, it would help you to work better. लेकिन अगर आप ऐसे सीन की बजाय कुछ ऐसा देखो या ऐसा पढ़ो, ऐसा सुनो, ठीक है, जो क्या करेगा, आपकी हेल्प करेगा आपके कार्य को बेटर बनाने में और फोकस करने में आपकी स्टडी की तरफ, ठीक है। Therefore it is necessary that we see, hear, ठीक है, we see, hear, taste, smell और टच, मतलब हम, हम मतलब कि इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि हम क्या करें, कुछ ऐसा सही चीज़ों को देखें, सुने, मतलब उनका स्वाद लें या सूंघें या उनको स्पर्श करें, जो क्या करें, which protect, this will protect us from unnecessary disturbance. जो हमें क्या करे, जो अननेसेसरी डिस्टर्बेंस होती है जिसका हमारी लाइफ में कोई मतलब नहीं होता, उन चीज़ों से हमको प्रोटेक्ट कर पाए, ठीक है, और एनहांस कर पाए हमारी कंसंट्रेशन को और help in us in achieving our goal, और हमारे जो गोल्स हमने डिसाइड किए हुए हैं उनको अचीव करने में हमारी हेल्प करे। तो इस तरीके की चीज़ों को या देखना चाहिए। और ये सब हम कर पर कब कर पाएंगे, जब हम अपनी सेंसेस पर कंट्रोल कर पाएंगे। और सेंसेस पर कंट्रोल कब होगा, जब हम प्रत्याहार में जो जो योगिक प्रैक्टिसेस आती हैं उन सबको परफॉर्म करेंगे, तो ये हमारी हेल्प करेगा इस चीज़ में, ठीक है। अब बात करते हैं बेटा मेडिटेशन की, ठीक है। तो मेडिटेशन क्या है, meditation relaxes our body and mind. तो ये तो हमें पता है कि ये रिलैक्स करता है। In meditation we have to concentrate on any object, हम किसी भी एक ऑब्जेक्ट पर कंसंट्रेट करते हैं और spot continuously for some time, और उसी पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं कुछ समय के लिए। It help to increase our ability to concentrate, और ये क्या करता है, हमारी एबिलिटी या योग्यता को इंक्रीज करता है कंसंट्रेशन की, ठीक है। It also enable us to control our emotions and enhance harmony, और ये क्या करता है, ये हमें मतलब इस योग्य बना देता है कि हम अपने इमोशंस पर कंट्रोल कर सके और अपने एनहांस यानी कि हार्मोनी जो होती है हमारे शरीर में उसको मतलब कि अच्छे से कर पाएँ, एनहांस कर पाएँ, बॉडी और माइंड के बीच में कोऑर्डिनेट कर पाएँ, बैलेंस बना पाएँ, ठीक है। All the above yogic practice help in us in having harmony between body and mind. तो ये सभी जितने भी योगिक प्रैक्टिसेस के बारे में हमने डिटेल में जाना है, ये सब हमारी हार्मोनी बॉडी और माइंड के बीच में क्रिएट करने में हेल्प करते हैं। Thereby improving the concentration, और इसी से क्या होगा, फिर कंसंट्रेशन इंप्रूव होगी, और फिर इंप्रूविंग होने से क्या होगा, हमारा जो मेंटल वर्क है जो हम करते हैं, कंसंट्रेशन इंप्रूव होने से हमारा वो भी मतलब कि इंप्रूव होएगा, ठीक है, उसमें परफॉर्मेंस में अच्छा वो आएगा, इजाफा कह सकते हो। Let us perform these yogic practices to have better result, ठीक है। तो बेटा फिर कुछ योगिक प्रैक्टिसेस हम इसमें सीखेंगे कंसंट्रेशन के लिए कौन-कौन से, तो इनको हम नेक्स्ट में करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, तो तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.